के ऐगाइस काई तो अभी मैं रियक्षिन करना चाहता हूं यह करने जा रहा हूं YN तेन सौंग्स है डिवाइन के क्यों डिवाइन को लीरक्स का किitution कहा जाता है क्यों डिवाइन को इस इंडस्ज्री में बॉस बीक Believe या फिर King कहा जाता है, उसके जो lyrics है ना, उसके songs के, वो इतने powerful रहते है, वो present करते हो situation को, और most of those के songs about Bombay slums, first about slums, Bombay के जो slums है, 60 to 70 percent, Mumbai के जो population है, जो slums में रहती है, उसके बारे में एक positive presentation है, next games, यह मेरा Bombay, same again, वो song भी totally जो normal routine life है, Bombay की, जो लोग ऐसे जीते है, normal people किस तरह से उनका daily काम रहता है, किस तरह से उसा भी routine manage करते है, उसके बारे में है, तो वो song है, और तीसरा है, तीसरी मनजिल, यह song भी बहुत अच्छा है, इसके lyrics, उसके beats, beats, बहुत ज़्यादा अच्छे, every time सुन सकते हो, M.E.O. बनटा है, तो मेरा favourite है ही है, रपतार है, आनी सिंग है, बादशा है, फिर उसके बाद में, नेजी है, सब भी rappers अपने अपनी जगा पे, अपनी अपनी से ठीक है, लेकिन Divine और M.E.O. बनटा है, specially मुझे बहुत पसंद है, मैं बहुत सुनता हूँ उनके गाने, इन दोनों के specially, और ये तीन Divine के specially, बहुत ज़दा सुनता हूँ, और M.E.O. बनटा है कि तो almost सभी सुनता हूँ, उसके funny रहते हैं, ऐसा मजाग भी आता है, सब कुछ रहता है, लेकिन ये तीन गाने Divine के top level पे हैं, तो उनके ओपर मैं reaction करूँगा, और इसके जो lyrics है, जितने हो सके मुझे समझ में आए, उतने में आपको explain करूँगा, So, do enjoy those songs, do enjoy music and salute Divine for presenting Bombay का जो slum है, Bombay का जो, क्या बहुत सकते हैं, जो local से लोग जैसे travel करते हैं, जिस तरह से इडली सुबह सुबह बनाए जाता है, जिस तरह से लोग गली से जाते आते हैं, वो सभी चीजों को उसके salute है, इसलिए रनबिर सिंग ने उसके ओपर, ये गली ब मूवी बन रहा है उसके और नेजी के ऊपर, उसमें एमयोबन टाइप ये बहुत जगा पर है, वीडियोज में हम देख सकते हैं, तो ऐसे रियल आर्टिस्ट के ऊपर मूवी बन रहा है, इसलिए गली बॉई को भी salute है, और Divine के बारे मैं और क्या बोलना चाहता हूँ, हाँ उसकी life story देखे हैं, थोड़ा सा research करेंगे, यूटूब पे देखेंगे, आपको समझ मैंगा, proud feel करने जैसा है, जिस मुकाम से वा है, और मूवी अपने songs में बताता है कि कैसी life है, उससे कुछ message रहता है, और सबसे worst part है उसकी जो negative shades दिकाता है, उनको positively present करता है, मतलब जो और आपके surrounding में जो कुछ हो रहा है, यही तो rap है, मैंने rap के बारे में video बना है, what is rap, हो जाके आप देख सकते हो rap क्या है, यूज आके आप देख सकते हो, उसके बारे में पूरा video बना है, उसके बादे, what is artist, artist क्या होते है, फिर उसके बाद में, singer mea हो इस अभी इसमें detail explanation की इसमें पूरा डिटेल मैंने डिसकस किया है और एक्चुल आर्टिस्ट क्या होते है उसके अबारे मैंने बूला हूँ जाके देख सकती हूँ तो मैं यह बोल रहा था कि वह एक्चुल आर्टिस्ट है प्राउड फिल करने जैसी चीज़ है जैसे कि KGF में यश ने किया उसके पूरे टीम ने जो काम किया है उसके उपर हम प्राउड फिल कर सकते हैं सेम वे में यहां पे डिवाइन एमय बनटा है नेजी यह भी देश का प्राउड है जो लोग बना है और स्पेशली डिवाइन जो निगेटिव शेड से पूर्टि के बंबे के इन सभी चीजों के इन शेड्स को उतना निगेटिव ना दिखाते हुए रियालिटी दिखा के और रियालिटी छुपा नहीं रहा है रियालिटी दिखा के लेकिन हां है इसे रियालिटी बट वी अर स्टिल फाइटिंग और वी विल ओवर कमिट यह हमारा रूटीन है हम इसमें अच्छी चीज़े आड करेंगी यह उसका हर बार मैसेज रहता है इच और एवरी वीडिय इंजोई इसमेजिक और फिल प्राओड तो बी इंदियन फो इस रिजन फोर अर्टिस्ट में बहुत बार काया फिर से कह रहा हूं फिल प्राओड एज एंदियन फोर इस आर्टिस्ट पॉर इनजिया दिखे बटाओं और मुझे बताओ कि मैं कौन कॉंसे टोपिक पर बात पॉर इंद दोंगा फिर आप भी अपना बीना मुझे तो धूर था हूं अच्छा खासा थी फो फ़य्विए प्राइब दूर गया खासा एंभिछ एंद्धन का इस से लॉकल का इस लूम उल्प इससरी कह बहू अच्छा एक्सप्रियंस प्राओट आ कहर जिए ए और भई yeah let me know thank you guys thanks a lot for watching